मध्यप्रदेश के सिवुनी जिला शिव की नगरी कहलाता है और इस शिव की नगरी में लखनादौन विधान सभाक शेत्र के घंस और तहसील में पहली बार प्रदेश के मुखिया मोहन यादव का आगमन होने जा रहा है लोकसभा प्रदेश के मुखिया मोहन यादव का आगमन आज 31 मार्च को दोपहर दो बजे होने जा रहा है जिस पर भाजपा जिला अध्याक शालोक दुबे में जानकारी देते हुए बताया कि प्रदेश के मुखिया पहली बार शिव की नगरी पहुंच रहे हैं लगातार कॉंग्रेस के पदाधिकारी और कार्यकरता भाजपा की सदस्यता ले रहे हैं तो दूसरी और पुलिस विभागदी मुख्यमंत्री के आगमन को लेकर तैयारी में जुटा हुआ है बार गेटिंग और पुलिस व्यवस्था चारू और नजर आ रही है सिवनी जिला उत्साहित है और खास तोर पर यह हमारा आदिवासी अंचल जहां पर पहली बार उन्होंने आना सुनिश्चित किया है इस जिले में अगर वे आ रहे हैं तो और हम सबने आगरह किया था प्रदेश की बेटकों में कि आप पहले हमारा लखना दोन आदिवासी कि अंचल है और इसमें चुकि हमारा काफी बड़ी मात्रा में हमारे आदिवासी भाई भी उपस्त यहां पर है और इसलिए हमने आगरह किया कि इस चुनावी सभा में आप जरूर यहां उन्होंने आगरह को स्विकार किया और वे कल हम सब के बीच में तीन बजे उपस्थि रहेंगे कि कल के जो मुकमंद्री जी कारी करम में पाफ्सों से साथ सो कांग्रेस भाजपगी सदस्ता ले सकते हैं और यह केवल इस जिले में ही नहीं जहां-जहां हमारे कारकाम हो रहा है कल भी प्रदेश में हमारी बैटके थी और लगवग कीं से चारहजार लोगों ने भारती जनता पार्टी की सदस्ता ज्वाइन की है और उसमें हमारे अमरवाड़ा के विधायक कमलेश शाह जो चिंदवाड़ा से आती हैं उन्होंने भी भारती जनता पार्टी की सदस्ता ज्वाइन की आगर मालवा से खजुराहों से और ऐसे बहुत सारे छेत्रों से सभी कॉंग्रेस के प्रत्यासी के आनन्द पंजवानी उन्होंने कल महां सद्धिस्ता प्रदेश अध्यक जी और मुख्यबंतर जी के समक्ष ली है जैसा कि सभी को विदित है कि कल सीम साफ घंसौर में आने वाले हैं और जन सभा का आयोजन करने वाले हैं जिसके लिए सभी नियमों के तहट जो भी नियम कानून है अचार सहिता का पालन करते हुए उन नियम कानूनों के तहट सभा होने वाली है और इसमें कानून विवस्था के तहट चुकि हैलिपेट समनापूर गाओं में बनाया गया है और वहां से जन सभा तक लगवक 3.5 किलो میटर की दूरी है जिस पर सभी जगे पुलिस विवस्ता लगाई गई है जितना भी सभाईस्थल मंच विवस्ता उसमें पुरी तरह से मुस्तेधी के साथ लगाई गई है जितने बी रूट है, जितने बी बाहर जाने के रास्ते हैं घंसौर से, उनमें सभी में बैरिकेटिंग की गई है और पुलिस बन लगाया गया है और बाकी मज़ विवस्था पर जो भी सेक्टर्स बनाए गए हैं सभाइस्थल पर उन सभी में अलग-अलग जगे पर पुलिस विवस्था लगाई गई है जितना भी हैली पेट पे विवस्था लगाई गई है पूरी तरह से और यातायात के लिए भी एक अलग तरह के से विवस्था श्रीमान पुलिस अदिक्षक महुदय के निर्देशन में और एत्रिक पुलिस अदिक्षक महुदय के निर्देशन में लगाई गई है